नमस्कार किसान भाइयों, अभी देखिए चने में ये घेंटी लगने की प्रोसेस मतलब घेंटी बन चुकी है और अंदर दाना बनने की प्रोसेस जारी है। तो अभी दाना बन रहा है, इस समय हमें क्या-क्या सावधानी रखनी है और किन-किन चीज़ों से बचाव करना है। अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ जहाँ पर हमारा चना सूख रहा है। कहीं-कहीं पर ये देखिए, यहाँ भी थोड़ा सा सूखने की समस्या है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। तो हमें इस समय पर विशेषकर ये सावधानी रखना है कि पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। जैसे कि पुराने जो किसान हैं जो चने की खेती कर रहे हैं वो तो अनुभवी किसान हैं, तो वो तो पानी बिल्कुल भी नहीं देंगे। लेकिन जो नए किसान हैं, युवा किसान हैं, जो कि हो सकता है काफ़ी समय से किसानी कर रहे हो लेकिन चने की किसानी नहीं की हो, तो हम क्या सोचते हैं जो युवा किसान की अभी ये घेंटी है, इसमें मतलब जो दाना बन रहा है अगर पानी दे देंगे तो अच्छा मोटा बनेगा या फिर दो दाने लगेंगे, लेकिन इससे नुकसान हो सकता है। जो कि ऐसे अभी हमने इसमें पानी तो नहीं दिया, लेकिन जो साइड में किसान है उन्होंने गेहूं में पानी दिया, उनका पानी निकल गया, इस वजह से चना सूख रहा है। तो आपको ये करना है कि पानी तो बिल्कुल भी नहीं देना है, और जो साइड में गेहूं में लास्ट पानी चल रहा है वो तो बिल्कुल आंख बंद करके चलता है, क्योंकि किसान भाई लगा कर और सो जाते हैं या फिर चले जाते हैं। तो उनसे बोलना है कि हमारे साइड, आपके साइड में चना भी बोया हुआ है तो उसका ध्यान रखिए, पानी मत निकालिएगा। और दूसरी सावधानी हमें ये रखना है कि अभी इसमें दाना बन रहा है तो ईल की समस्या बहुत ज़्यादा हो सकती है। वैसे इस साल तो ईल की समस्या बिल्कुल भी नहीं देखी गई है। हमने कीटनाशक के बस दो स्प्रे किए हैं और अभी ये चना कट जाएगा। अभी स्प्रे करे आठ, आठ दिन हुए होंगे। तो रिजल्ट तो इस साल बहुत बढ़िया है, क्योंकि सर्दी लगातार पड़ती रही है, इल्लियों का प्रकोप बिल्कुल भी नहीं है। किसान भाइयों, बस यही सावधानी आपको रखनी है। और आपका चना कैसा लगा हुआ है और कौन सी वैरायटी लगाई है कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।